जी यहां दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से एट एच में आपका स्वागत है दोस्तों बहुत सारे लोग का प्रस्ण था कुश्चन था कि सर जो अभी सौधी दुबई यॉमान कत्तर की जो बहुत सारे भाईयों का बीजा भी आने वाला होगा बहुत सारे लोग का इमिगरीशन जो बंद हुआ था ओबिं नहीं हो जो भी होगा वह आफटर बकरीद जो अभी आ रहा है यह मुसलिम का जो त्याभार है जो फैस्टीवल है यह इसके बाद यह आपका start-up होगा जो immigration होगा तो मैं आपको बताऊंगा कि कब से कभ तक immigration बन रहे गा और कब से कभ तक open होगा सबसे बड़ी चीज मैं बता दू कि जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वह हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमें मोटिवीशन देता है कुछ आगे नया करने का और नया इंफरमिशन बताने का और हमारी वीडियो पसंद आये तो इसको अ जी हाँ जो दुबई का इमिग्रिशन यानि जो चुटी रहेगा बन रहेगा बकरीद को लेके वह आपका आठ तारीक से लेकर 12 तारीक तक क्लोजिंग रहेगा जो वर्किंग डे होगा वह 13 तारीक से स्टार्ट अप होगा उसके बाद हम आते हैं कुवेत के तरफ तो कुवेत का भी 9 तारीक से लेके 12 तारीक तक बंद रहेगा जो वर्किंग होगा वह 13 तारीक से होगा उसके बाद से हम आते हैं सौधी के उपर सौधी का 8 तारीक से लेके और 13 तारीक तक बंद है काम जो स्टार्ट अप होगा वह 14 परिक्रिया है 9 से लेके 13 तक फिर हम बात करेंगे ओमान का तो ओमान का भी 8 से लेके 13 तक और जो वर्किंग डियर होगा वो 14 तरिक से होगा हमारी इस वीडियो को जदा ज़दा लोगों तक सेयर करें ताकि लोगों को यह अपडेट इंफोमेशन मिल सके कि हां इमिग्रेशन कब से कब तक बंद रहेगा और कब ओपन होगा और आप जरूर कमेंट करके यह बताएं कि हम अगला वीडियो कौन से अपडेट के उपर बताएं कि आपको कौन से देश का वीजा चेक करने नहीं आता यहां वीजा को वेरिफाई कैस से पाएं यह सारी डीटेल के उपर आप वीडियो जानना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं तो हमें मेल करें हमारे मेल का जो अइडी होगा वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया होगा नंबर है वाट्सप भी करके बता सकते हैं कि आप इसके उपर वीडियो बनाईए तो जरूर हम उसके उपर वीडियो बनाएंगे तब तक के लिए इंज्वाई कीजिए थैंक यू सो मुच है वन नाइस टे